नमस्कार, मैं Anshuman gaur AG ki shiksha चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज हम अध्ययन करेंगे प्रसिद्ध भक्त कवि सूरदास जी द्वारा रचित पद हमारे हरि हारिल की लकड़ी की संपूर्ण व्याख्या के अंतर्गत उसके शब्दार्थ, संदर्भ व प्रसंग, भावार्थ और उसकी काव्यगत विशेषताओं का। तो आइए प्रारंभ करते हैं। सर्वप्रथम हम पद का वाचन करेंगे। हमारे हरि हारिल की लकड़ी, मन क्रम वचन नंद नंदन उर, यह दृढ़ करी पकरी, जागत सोवत स्वप्न दिवस निसी, कान कान जकरी, सुनत जोग लागत है ऐसो, ज्यों करुई ककरी, सूतो व्याधि हमको ले आए, देखी सुनी न करी, यह तो सूर तिन्ही ले सौंपो, जिनके मन चक्री। अब हम इस पद के शब्दार्थ देखेंगे। पहला शब्द है हरि। यह शब्द यहाँ भगवान श्री कृष्ण के लिए आया है। हारिल, हारिल एक पक्षी है जो अपने पंजों में सदैव एक लकड़ी पकड़े रहता है। लकड़ी, इस शब्द का अर्थ है लकड़ी। क्रम अर्थात कर्म। वचन, इसका अर्थ है वाणी। नंद नंदन, नंद के पुत्र अर्थात श्री कृष्ण। उर, इसका अर्थ है हृदय। पकड़ी, इस शब्द का अर्थ है पकड़ी। जागत अर्थात जागते हुए। सोवत, इसका अर्थ है सोते हुए। स्वप्न अर्थात सपना। दिवस, इसका अर्थ है दिन। निशी अर्थात रात। काहन, यह शब्द भगवान श्री कृष्ण के लिए आया है। जकरी, इसका अर्थ है रटती रहती हैं। सु अर्थात वह। लागत अर्थात लगता। करोई, इसका अर्थ है कड़वी। व्याधि अर्थात रोग। हमको अर्थात हमारे लिए। न करी अर्थात न अपनाई गई। सूर, यह शब्द सूरदास जी के लिए आया है। तिन्ही अर्थात उन्हें। सौंपो अर्थात सौंप दो या दे दो। मन चक्री अर्थात चक्री के समान अस्थिर मन। अब देखते हैं इसके संदर्भ व प्रसंग को। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक में संकलित सूरसागर के भ्रमर गीत संबंधी पदों से लिया गया है। इसके रचयिता अनन्य कृष्ण भक्त कवि सूरदास जी हैं। इस पद में गोपियां उद्धव के ज्ञान और योग मार्ग को ग्रहण करने में अपनी असमर्थता दिखाते हुए कृष्ण के प्रति अपने अविचल प्रेम को प्रकट कर रही हैं।
अब दृष्टि डालते हैं इस पद के भावार्थ पर। गोपियां उद्धव जी को संबोधित करते हुए कह रही हैं कि हे उद्धव जी, हमारे श्री कृष्ण हमें इतने प्रिय हैं कि हम उन्हें कभी छोड़ ही नहीं सकती। जिस प्रकार हारिल पक्षी कहीं भी हो, किसी भी दशा में हो, वह सहारे के लिए अपने पंजे में किसी न किसी लकड़ी को पकड़े रहता है, उसी प्रकार हम गोपियां भी सदैव श्री कृष्ण के ध्यान में निमग्न रहती हैं। हमने भी अपने मन, वचन और कर्म से श्री कृष्ण रूपी लकड़ी को अपने हृदय में दृढ़ करके पकड़ लिया है, अर्थात श्री कृष्ण के रूप सौंदर्य को हमारे हृदय में दृढ़तापूर्वक गहराई तक बसा लिया है। हम तो जागते हुए, सोते हुए, स्वप्न में, दिन में, रात में, अर्थात सभी परिस्थितियों में श्री कृष्ण के नाम की रट लगाती रहती हैं। हमारे लिए तो बस श्री कृष्ण का स्मरण ही एकमात्र कार्य रह गया है। गोपियां कह रही हैं कि हे उद्धव जी, आपके इस योग संदेश की बातें सुनकर हमें ऐसे लगता है जैसे कोई कड़वी ककड़ी हमने मुंह में रख ली हो। अर्थात जिस प्रकार कड़वी ककड़ी को खाने से मुंह कड़वाहट से भर जाता है और मन में अरुचि उत्पन्न हो जाती है, ठीक उसी प्रकार योग संदेश भी हमें कड़वाहट से परिपूर्ण और अरुचिकर लग रहा है। आगे गोपियां कहती हैं कि हे उद्धव जी, इस निर्गुण ब्रह्म संबंधी योग संदेश के रूप में आप हमारे लिए ऐसा रोग ले आए हो जिसे न तो हमने कभी देखा है, न सुना है और न कभी भोगा है। सूरदास के अनुसार गोपियां उद्धव से कह रही हैं कि हे उद्धव जी, इसलिए हमारा तो यही सुझाव है कि इस ज्ञान और योग के संदेश को आप उन लोगों को दो जिनका मन चक्री के समान अस्थिर हो, वे ही इसका आदर करेंगे। इस पंक्ति में गोपियों का भाव यह है कि उनका हृदय तो श्री कृष्ण के प्रेम में दृढ़ एवं स्थिर है, अतः उनके हृदय में योग, ज्ञान और निर्गुण ब्रह्म संबंधी बातों के लिए कोई स्थान नहीं है। उनके अनुसार इस योग मार्ग को वही लोग स्वीकार कर सकते हैं जो अपनी आस्था में दृढ़ नहीं होते, जो भावावेश में अपनी आस्था और विश्वास को बदलते रहते हैं। इसलिए ऐसे अस्थिर चित्त वालों के लिए ही योग का उपदेश उचित है। अब देखते हैं इस पद की काव्यगत विशेषताओं को। पद में गोपियों ने श्री कृष्ण के प्रति अपने दृढ़ और अनन्य प्रेम को प्रकट करते हुए उद्धव के ज्ञान और योग को अस्वीकार किया है। कवि ने हारिल की लकड़ी लोकोक्ति का सटीक प्रयोग किया है। सरल, सहज, साहित्यिक ब्रजभाषा में सूरदास ने मार्मिक भावनाओं का सफल प्रकाशन किया है।
लक्षणा शब्द शक्ति का प्रभावशाली प्रयोग है। हमारे हरि हारिल जागत सोवत स्वप्न दिवस निसी तथा करोई ककरी में वर्णों की आवृत्ति होने के कारण अनुप्रास अलंकार है। हमारे हरि हारिल की लकड़ी में रूपक अलंकार, कान कान में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार तथा ज्यों करुई ककरी में उपमा अलंकार का सौंदर्य है। वियोग श्रृंगार रस की सफल योजना हुई है। शैली भावात्मक एवं तर्कपूर्ण है। पद छंद का प्रयोग किया गया है। संपूर्ण पद में संगीतात्मकता एवं गेयता का गुण विद्यमान है। आज हमने प्रसिद्ध भक्त कवि सूरदास जी द्वारा रचित पद हमारे हरि हारिल की लकड़ी की संपूर्ण व्याख्या का अध्ययन किया। मुझे विश्वास है कि यह आपके लिए अत्यंत उपयोगी रहेगा। यदि आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब अवश्य कीजिए तथा इस वीडियो को लाइक और शेयर करना भी न भूलिए। धन्यवाद।